Hello everyone, good morning to all of you, wiring estimation, costing अने contracting चेप्टन नंबर 2 विशे बात करता आता, जेनों नाम हतु, अंदाज नाम उडबुद्त तो इटले के elements, basic elements of estimation अने contract विशे समझ इटले understanding of contract तो चेप्टन नंबर 2 मां आपने mail लिखास अंदाज अने contract विशे बात करवानी हैती तेमानों प्रथम बागेट लेके अंदाज, एविशे आपने वाद करता हाता तो सव प्रथम आपने अंदाज नी व्याख्या जोई, त्यार पसी अंदाज विशे नों प्राथ्मिक परिचाई मेड़ियो अंदाज ना अलग अलग अपने प्रकारो जोया, जेमके 68 अंदाज अने वैज्णानिक अंदाज जेपन कई परिबड़ो होई, कि कया परिबड़ो आपने ध्यानमा लेवा जोई ये तो ये परिबड़ो विशे नी आपने वाद करीशू यहां कि आपने ख्याल से कि आपने वहिग्णानिक अंदास करो हो है तो यह वहिग्णानिक अंदास आपने डारेक्ली करी सकता ना थी परन्तु यह अंदास करवा माटे अमुग जे परिबड़ो होई इले अमुग जे बाबतो होई ए बाबतो आपने हम्मेशा ध्यानमा राखवी परती होईशे तो एक कई कई बाबतो हो होय के जहने आपणे विग्णारी गंदास करती वखाते ध्यान्मा राखवानी होय Istお願いします तमी बाबतों ने आपने ध्यान्मा राखवानी होय. तो एक कई कई बाबतो होके सब प्र्फमा आपने इया नाम जोईलय Ist प्रेख नूँपची आपणे डीटेल मां डिसकसंद करीशू। तो प्रथम आपेलूँचे के जरूर यातना माल सामानी गणतरी। डीटेल मां जो इसुहमना आपणे। त्यार पसे आपेलूँचे के जे आपनों जे प्रोजेक्ट होई, ए प्रोजेक नी जे पनके डीजाइन होई अथवातों जे नक्षो बनाई होई एनो अभ्यास करवो पछी सर्व सामान 창 एक पत्धेती एलेके कई पत्धाथी थि ये प्रोजेक नू कार्या करवानू छे ए सिवाई माल सामान नी दरशुचिனी माहीति येले जे माल सामान वापर वानो होई एना खर्चा विशेनी महीती बजार मा माल सामान नी स्थीती बजार मा ये माल सामान अवेलेबल छे अथवातो नती ए विशेनी महीती लेवी माल सामान नी योग्यतानी सर्खामनी એकે જે માલ સામાણ આપણે વાપર્યછીએ એ માલ સામાની યોગ્યત તાની એટલે अने कारिया स्थर नी परिस्तिती जे जग्या आपने प्रोजेक्ट बनावानों है ए जग्या नी परिस्तिती विशे नुँ अंदात मेडवो तो आजे तमाम परिबडो होई ये तमाम परिबडो जारे आपने वहिग्णानी गंदाच बनावता होई ये वहिग्णानी गंदाच बनावती वखते द्यानमा लेवा नावेशे ये तमाम परिबडो क्याम द्यानमा लेवा जोईए यहनी आपने डिटेल मा वाद करीशू तो समझीशू आपने दरेकने जह मानू प्रथम हतू जह आपने परिबढ़ो जो या यह मानू प्रथम परिबढ़ हतू जरूर यातना माल सामाननी गणतरी इटले किये आपने जेपन कई प्रोजेक्ट बनावानो होई यह प्रोजेक्ट बना यहाए तो आपने ख्याल छे कि आपनो जे प्रोजेक्ट होई ए प्रोजेक्ट माटे आपने माल सामानी जो घणत्री करीशू तो आपने घणत्री कर्या पछी एक साचो अंदाज मड़ी जेसे कि आ प्रोजेक्ट पूरणकर है आपने केटलो खर्चो थाये, त्यामज आ प्रोजेक्ट पूरणकरवास कराओं माटे आपने केटलो स्तमाई लाखसे तो आपने माल सामानी गणत्री करीशु तो ये गणत्री पर्थी आपनो जे आखो प्रोजेक्ट होई ए प्रोजेक्टनो तमाम अंदाज आपने मेडवी सकीशु अने ए सिवाई तमाम जे माल सामानी आपने गणत्री करीशु तो आपनो जे प्रोजेक्ट होई ए प्रोजेक जारे अधूरू कारिया थाए, तो अधूरू कारिया थाया पच्छी जे तुटक-तुटक कारिया थातू होई, ए तुटक-तुटक कारिया थामाई सम्भावना घटी जती होई शे, यहां जोई शकाए क्या आपनु जे कारिया होई, यहां माल सामान नो बगार थातों नथी औ অনে অদুর প্রেতে নথি এলে মাল সামানে আপণে সারলেতে গণত্রি করিয় হয় তু মাল সামার আপণ্নি পাসে পুর্ত্যা পুর্ত্য় আপ্ন परवान होई ए मट्रियल ने घनत्री आपने कॉंपिटर बेज उपर करता होई ची एटले आपने चोक्साई पूर्वक माहिती मरती होई और माल सामानी जे पसंगी करवानी थाई ए पसंगी आपने यहां जोई शकाई कि इंडियन इलेक्रिसिटी रूल एटले कि आई ए ना नियमों प्रह्माने यहां जोई आने एएसएश एट एंडियन स्टांडडडना नियमों प्रह्माने करवामा आवचे इले माल सामान आपने जे बंपर आपने जेथ करी ने भविस्यमा ये जे माल सामनों जत्तो होई ये जत्तामों कोई प्रकान नो प्रोब्लेम आपन砯 ना निवडी सके तो आरेते सब प्रथम प्रफम परिबढ़ होई के माल सामनी गणतरी तो ये परिबढ़ने खास त्यान मा राखू जोईंए त्यार पची नो टोपिक छे कारिया के प्रोजेक्ट ना नक्षाने डिजाइन नो अब्यास आपने ख्याल छे कि कोई पन आपने कारिया सरू करू होई तो यहना माटे नो आपने प्रॉपर आपनी पासे प्लान हो जोई और प्लान ने आपणे प्रॉपर नक्षानी मदध्ती योग्य रीते आपड़ें अंचे डिजाइन करी सकायी चें तो यह अपड़ें अभ्यास करें जोई क्यर्द करो जोई आवे तो आपने ए प्रमान जे कारिया करी होई ए कारियमा केटलाइ प्रकानी भूलो उद्भवी सक्याँचे पॉई मैं के देखा वो पंड योगिया ढीते पूरो आपने तो खास करो णंगस के एन मुदानने मомालब्रा ममाला वह आले ội્ંમ્મ મંડન સોયે whackાંદ here મૂગવાને મંકવાનું માટે કોય și કોં પ्रોપર સીંબસે કે સીંબો सारे येते येनों नक्सोन डिजाइन आपणे करी सकाई छे तो अबीचा नम्बन नू परिबढ़ हतू त्यार पच्छी त्यार पच्छी नू परिबढ़ छे सर्व मान्य कारिये पद्धाती तो कोईपन कारिये आपने करू होई तो ये कारिये करवा माटनी केटलिक पद्धाती होई छे परन्तु ए पद्धाती हो माथी आपने कई पद्धाती नू उप्योग करो ए माटने आपने नौलेज जोई जोईए आपने एवी पद्धाती बापर वी जोईए कि ए पद्धाती मा आपना जेपन कई ओजारो होई ए दरेक नौ उप्योग थाई शके त्या मज योग्या जे मानाव शकती होई एनों पड़ उप्योग करी सकाई समय बद्धरीते कारिये शके और योग्या समय मरिया दामा था दरेक वस्तुने ध्यान मालाई औने आपनी जे कारिये पद्धाती होई एक कारिये पद्धाती ने आपने नक्की करवी जोईए जो आक कारिये पद्धाती थी आपने कारिये करी सु तो आपनू कारिये योग्या करका सर्योग्त औने सफर ताथी पूरू करी सकाई छे तो क कारियपत दति ये खुब ज महत्वनी छे, अने कारियपत दति एवी होई जोईए के ए कारियपत दत दति आपने आपने काम करिए तो ये काम करवाम आपने सरड तार है अने कोई प्रकानियी अर्चन उबी ना थै सके त्यार पच्छी नो चौथू परिबड़ छे जरूर यातना माल सामन नी दर सुची नी महहिती नी जानकारी येटले के जेपन माल सामन आपड़े उप्योग करवान होई ए माल सामन नी प्राइस नी आपणने महहिती होई जोई ये आपणने खबर छे के आधना जे युगमा एक हरीफाईनो जमानों गणी शकाए अने हरीफाईना जमाना मा जेपन माल सामन होई येले के एकत सर्खो माल सामन होई परन्तु ए माल सामनने किम्मत अलग अलग होई छे एक सर्खो जो माल सामन होई परन्तु बजार मायनी किम्मत प्रतम गुणवत्ता प्रमाण यहनों बाव योग्या छे अथवा तो नथी यानी गुणवत्ता ने भाव बनने वस्तु अपने चेक करवी जोई यह त्यार पसीज आपने माल सामान नी पसंदगी करवी जोई कियारेक यहूपन बनी सके अए के कोईपन च्टांडर वस्तु मरती हो वज्यार निएवीज बिजी वस्तु यहनी डूब्लीकेट मरती नाजैर मती तो श्टांडर्ण नी जग्याए आपने डूबलिकेट वस्तुनू पर्चेस करता होई छी अन्य वस्तु आपरवाथी आपनू जी कारिये होई एक कारियानी जी लाइप क्यापेसिटी होई एक गटी जती होई अधा प्रोब्लेम थो इसंभावना वदी जती होई छी तो आपनों अंदाजकार होई कि जैने प्रोब्ल आपनों एस्टीमेशन करी होई एनि या दरेक वस्तुनी माहिती राखवी जोईए कि जे पन कई बजार मा माल सामान मढतो होई ए माल सामान कोई भेड़सर युक्त ना आवे यानि गुनवत्त जडवाए औने यानों जे पन क खर्च होई ए खर्च पन आपने करका सर्युक्त थई सके ए प्रमाने माल सामाननी पसंगी कर्वी जोईए तो आरिते पसंगी करवाथे आपड़ु जे नफानु प्रमान होई इन नफानु प्रमान पन वदाई शकाई छे तो च्वाथू परीबढ हथे ने ऑपास resc tracing अगाव आपने वाद करी हती कि सपोज आपने जेपन कारिया करवानु होई अनि यहाना माणे जे माल सामान वापर होई पर अगाव थी आपने बजार मा उपलब्दी होई जोई यहारे के यहुग बनी शकी के आपनू कारिया अडदू होई अने त्यार पची ये माल सामान बजार मां पून थाई जाई तो ये समय आपने माल सामान नमडवा थी आपनु जे कारिये होई एक कारिया क्यारेक आपने अधुरू छोड़ू उपड़े अने कारिया अदूर छोड़ा पसी आपने नवे सर्थी श्टार्ट करिये तो आपना कारिया नो जे बाहिया देखा होई ये बाहिया देखाओ पन घटी जतो होई छे तो बजानना माल सामाननी जेपन कई परिस्तिती होई ये परिस्तिती आपने पहला चेक करवी जोईए त्यार पची चठा नम्बनू परिबर छे माल सामाननी योग्यतानी सर्खामनी अने पसंगी आपने अगावाज वाद करी हती कि कोई पन एक सर्खी वस्तु होई कोई पन जैम कि आपने स्वीच लेवी होई तो जे स्टांडर स्वीच मरती होई अने एज प्रमाने नी स्वीच एनी कोई डूबलिगेट स्वीच मरती होई तो एज बनने स्वीच आपने बाहिया देखाओ पर्थी सर्खीट लागे परन्तु बाहिया देखाओ पर्थी आपने माल सामाननी पसंगी करी शकाए नई ए माटे आपने इनी गुणवत्ता चेक करी जोईए लेके टेकनिकल परिभास आमाज वाद करीए तो ए स्वीच ने अपने करन्ट रेटिंग चेक करूँ जोईए वल्टेज रेटिंग चेक करूँ जोईए अने फूल थावाण अलग अलग जे संभावना होई अपने इनी चकासवी जोईए ने ए प्रामाणे आपने ईनी पसंगी कर्वी जोईए तो आपना प्रॉजेक't नो जेपन कई माल सामान होई तो इनी पसंगी करती वकहते ज़े पन्ख ए मट्रियाल अवेलेबल होवी बजारप मा दर्एक मट्रियाल ने आपने सर्खामणी करवी जोईए यह मट्रियाल ने गुनवात्ता सारी होई ए मट्रियाल ने पसंगी करवी जोईए अबिशलांग नवें, गुनवात्ता सारी पन होई जोई ये, इतने इसाय स्टांडर्ण ने पनण प्रोवाइड करू जोई है, प्रोजेक्त मतेर संदार्ण पने में परेबर न stårल एक मिमसा स्टांडर्ण एटले के कोई पन आपड़े प्रोजेक्ट बनावानों होई तो ए प्रोजेक्ट माँ केटलों माल सामान वपराशे यहनुर तोटल एस्टीमेशन होई एस्टीमेशन नों आपड़े आखो लेयाउट तैयार करवानों होई ये प्रवाजेकन टोरल लेयाउट तैयार करवान होई अने लेयाउट तैयार करया पची एने खरीदवा माटे आपने योग्य वीवरण आपपू पड़े छे एले कि आटली स्वीच टेम आपने लेवानी छे कहां मकान मापने 10 त्वीच नी जरू छे तो 10 स्वीच वापरवानी छे एक कई कंपनी नी स्वीच वापरवानी छे त्यार पची एक केटला रेटिंग नी स्वीच वापरवानी छे अने केटला नंग मां स्वीच वापरवानी छे ए प्रवाने आपने वीवरण बनाओ जोईए त्यार पची आपने वायर वापरवान મापन ને સरર્તા રેતી હોઈ છે પછે આપે લુશે કુશળ માનવસક્તીની ઉપલપદી કુશળ માનવ સક્તીની ઉપલપદી કોઈ પણ આપણે કાર્યા કરું હોય અમાનો પ્રથમ પ્રકાની આપણે વાદ કરીએ તો એક ઉચકુશળ એટલે કે જે માનસ ને ખુબદ નોલેજ હોય પ્રકુશળ માનસ કઈશુ પછે કુશળ માનસ એટલે કે સકીલ પ્રકાન નો પરશણ અને અર્થ કુશળ માનસ એટલે ઉજ કુશળ માનસ ને નિમ્ણુક કરવી જોઈએ જો આની જગ્યાઈ આપણે બીન અનું બવ્ય માનસ વાપરીશુ તો આપણું જે પણ કઈ કામ હોઈ એ કામ ની જે કૌલીટી હોઈ એ કૌલીટી વર્ક માં ગટારો થઈ શગે અને આપણે જે કામ માં ખર્ચો કરે હોઈ એ ખર્ચો આપણે ગમેટ્લો કરે હોઈ તો પણ આપણે કામ માંથી જે જે આપણે કઈશ્યું કાર્ય સ્થર્ણી પરીસ્થી તી લે સાવ પ્રથં જે જગ્યાય આપણું પ્ર્જેક કાર્યા કર્વાનુ હોય તો ત્યાં જે આપણો અંદાજ કાર્ય સવ પ્રથમ કાર્યા સ્થર્ણી મુલા કાટ્લે કાર્યા સ્થર્ણી મુલા કાટ્લે શે તો એને ખ્યાલ આઉશે કે જે પણ કામ કરવાનુ છે એક કઈ જગ્યાય આવ કરતા પેલા આજે તમામ પરીબળો હતા એતમામ પરીબળો ની ખુબ ધ્યાની ચાકાશની કરવામ આવે તો આપણુ જે લેવાતા પરીબળો તો દરેક વિદ્યાર્થીએ આજે પરીબળો આપેલા છે એપરીબળો યાદ રાખવાના છે અને યાકરં એકરંરલ હએબલ હરારા હહરાંરલ હંરત઺ એહરારલ હહરંિંલ હંરારારતંતતય હહરાિં હહરાાહા